हेलो स्टूंट्स वेलकूम तो माय यूट्यूब चैनल चंद्रा मैथमाटिक्स क्लासे स्टूडियो में आप लोगों को MT 11 प्रबाबिल्टी और स्टेटिस्टिक्स के अंतरगत February 2021 में पुछा गया question को solution के साथ बताने जा रहा हूं question and frequency distribution of marks of the students of a class in mathematics is given below Mr. City aware ticket यहां पर हमें पुछाइगा है calculate the mean and standard deviation of these marks उसके बाद if the students got mean marks as 25 with a standard deviation 15 in the other subject statistics then find the subject which is more consistent सबसे पहले हम यहां पर mean or standard deviation find out कर लेते हैं इसके लिए हमें हमें यहां पर class interval के रुप में 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50 और यहां पर students की संख्यां दिया हुआ है हमें यहां पर चार कॉलम अलग से बनाने होंगे एक कॉलम में हमें midpoint लेना होगा ठीक है सभी interval का midpoint उसके बार एक कॉलम में हमें d is equal to x minus ay h मंदब d का value हमें लेना है जो इसकी सहता से निकलेगा a क्या होगा? Assumed mean होगा है जो कि यहां midpoint का value निकला होगा है ठीक बीच वाला point हमें लेना है ठीक है तो यहां हमें midpoint में ठीक बीच वाला point क्या 25 है तो इसलिए एक आमान 25 लेंगे और एच क्या होगा तो प्लास इंटर्वेल का जो लेंथ होगा ठीक है यानी 10 तो हम हम एच की जगन 10 लेंगे ठीक है और रुसके बार फिर यहां पर हम एक कॉलम FD लेंगे एक टुटल फ्रिकान सी एन इस इक वर दिश्कार लेंगे और श्कार सिगमा एपडी स्क्राइब लेंगे अगना मीन निकाल लेंगे तो मीन निकाल लेंगे लिए फर्मूला है एक प्लस एच इंटु सिगमा एपडी वाई एक जगए 25 प्लस एच की जगए 10 इंटु सिगमा एपडी का वैव्यू फाइव है और एन का वैव्यू एटी है इस तर से सिंप्लिफाइब करेंगे तो हमें क्या रिजल्ट मिलता है 25.625 यह में मांश इसके बाद इस्टेंड देवेशन है टेसे कैसे करेंगे तो यहां पर इसे इंटर डिवेशन इपल टेट एच अनलूट सिगमा इप्री स्कॉर वाई एन मानश सिगमा दिवाई एन फोल इस्पार एच या नि लेंग अल्ग स्टेवल कैन फिर न देन करेंगे तो हमें क्या रिजल्ट मिलेगा 11.97 ठीक है अब हमें यहां पर और क्या पुछा था दूसरे पार्ट में इफ दी इस्ट्वेंट्स गॉट मीन मांक्स एस 25 इस्टेंडर डिवेशन फिप्रें इन दर अधर सब्जेक्ट स्टेटिस्टिक्स ठीक है एक अनिस सब्ज सब्जेक्ट में और स्व्जेक्ट ज्यादा कंसिस्टेंट है तो इसके लिए यहाँ इसके लिए यहां पर क्या फाइंड लुद का वोगा थाज़ा के लिए टूनें और सब्लीट में इंटीफवान कहीं तर आस और दिट गया तर के सब्रूर है कि तुक् निकलता है coefficient of variation 46.71 उसके बाद statistics में में मार्क 25 बेस्टेंटर डिवेशन 15 है कोईफिशेंट और वेरियेशन निकालेंगे तो क्या value put करने के बाद यहां पर 60 मिलता है तो हम क्या देख रहे हैं कि 46.71 से 60 कि बड़ा है तो हमें coefficient of variation यह जो 46.71 यह किसका है mathematics का है तो इसलिए हम क्या कहेंगे mathematics is more consistent यह कम है इन दोनों में जिसका value कम होगा coefficient of variation का value जिसका कम होगा वही जढ़ा consistent होगा तो इसलिए हम कहेंगे mathematics is more consistent okay strengths, thanks for watching